वीडियो को अपने घर पर रिपीट ना करें। तो पार्ट वन में आपने देखा था कि हमने इंक को उबाला था, देन इंक को हमने केरोसिन के अंदर डाल के देखा था और इंक के साथ हमने दूध में experiment किया था और इंक के साथ हमने कई फायर experiment भी किया था और इंक को हमने पानी में मिलाया था। तो ये है इंक पार्ट टू। तो इसमें भी कई अमेजिंग एक्सपेरिमेंट्स होने वाले हैं। तो हेलो एवरीवन, मैं हूँ kartik kushwaha और आप लोग देख रहे हैं Mr.experiment. सो भाई यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारे पेंट्स है। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई नंबर वन पर हमारे पास यहाँ पर एक रेड स्टोन परफ्यूम। तो यहाँ पर हम परफ्यूम का यूज़ करने वाले हैं। देन यहाँ पर हमारे पास है टेस्ट ट्यूब। तो हम क्या करेंगे, जो परफ्यूम है इस टेस्ट ट्यूब में निकाल लेंगे। और भाई आप बिल्कुल ही सही सोच रहे हो, हम इंक को परफ्यूम के अंदर डालने वाले हैं। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। तो चलिए मैं फटाफट से जो परफ्यूम है उसे टेस्ट ट्यूब के अंदर निकाल लेता हूँ। और देन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जो परफ्यूम है वो मैंने टेस्ट ट्यूब में निकाल लिया है। अब यहाँ पर हम यूज़ करने वाले हैं हमारी इंक को। तो इंक की बोतल यहाँ पर ये रही इंक की बोतल, और भाई इसको हम डालने वाले हैं। तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए थ्री टू वन, और ये अरे यार, और भाई यहाँ पर तो मुझे लगा कि जो इंक है वो इसमें कई अमेजिंग रिएक्शन करेगी, बट यार यहाँ पर तो ये दोनों आपस में भाई की तरह यार मिल गए यार। तो चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पर हमारे पास नेक्स्ट है पेट्रोल। तो पेट्रोल में भी ट्राई करने वाले हैं और यहाँ पर तो मुझे पता है जो इंक है वो अमेजिंग रिएक्शन देने वाली है। तो अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा तो यार डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप इसका पार्ट वन देख लीजिएगा। तो चलिए इसे पेट्रोल में भी डालते हैं और भाई काफ़ी बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। देखिए मैं स्लो मोशन में आपको करके दिखाता हूँ, देख सकते हो कितनी बढ़िया तरीके से जो इंक है पेट्रोल के अंदर जा रही है। और भाई यहाँ पर हमको एंड में जो रिजल्ट देखने को मिलता है, यहाँ पर जो सारी जो इंक है वो नीचे बॉटम में जाके बैठ चुकी है। मतलब इसको यार आई थिंक ये थक चुकी होगी तो नीचे बैठ गई है बॉटम में जाके। तो यहाँ पर मैं इसे इंक मतलब पेट्रोल को मिक्स करके देखता हूँ और भाई क्या अमेजिंग आपको देखने को मिलता है यार। ये तो सचमुच में अमेजिंग, ऐसा लगता है कोई सा वायरस हो, कोरोना वायरस तो नहीं <laughs> नहीं है, नहीं कोरोना वायरस नहीं है, बट काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग देखने को मिलता है। सो भाई तो भाई यहाँ पर हम हमारे सेकंड experiment की ओर बढ़ते हैं। तो सेकंड experiment के लिए हमें यहाँ पर ज़रूरत पड़ने वाली काफ़ी सारी पत्तियों की, हमें यहाँ पर लीफ की ज़रूरत पड़ने वाली है और इससे भी काफ़ी बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर यूज़ करना है बटर फ्लो पेन का, जो कि एकदम मक्खन की तरह चलती है, बट यहाँ पर हमें चलाना नहीं है, इसकी जो रिफिल है उसे अलग करना है। देन रिफिल अलग करने के बाद जो जिस जिससे हम लिखते हैं ना, ठीक है, इसको हम टोडी बोलते हैं, मतलब ठोडी नहीं, जो इसकी नुक्की आती है, ठीक है, उसको निकाल लेते हैं पेन निप को। उसके बाद यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं लीफ को, और लीफ के जो एंड पार्ट होता है, ठीक है, उसमें सारी इंक डाल देंगे। सारी नहीं मतलब कि थोड़ी बहुत इंक डाल देंगे और आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। और भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं वाटर है और वाटर में से चला के देखते हैं और भाई ये एकदम बोट की तरह चलती है। यहाँ पर मेरे पास कुछ बड़ा वेसल्स तो नहीं है, बट ये छोटे में ही काम चल जाएगा। अगर बड़ा होता तो ये काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पर भी काफ़ी बढ़िया तरीके से ये चल रही है। देख सकते हो किस तरीके की जो इंक है वो उसके ऊपर एक लेयर बना के, मतलब वाटर के ऊपर एक लेयर बना लिया है इंक ने। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तो चलिए नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं। तो नंबर थ्री पर हम इंक को क्या करने वाले हैं, फ्रीज़ करने वाले हैं, इंक को जमाने वाले हैं। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। तो यहाँ पर मैंने एक बोतल की केप ली है और इसमें इंक डाल दी है। तो चलिए अब भाई इसको फ्रीज करते इसे जमाने वाले हैं। सो भाई यहाँ पर करीब टू सेकेंड में ही जो हमारी इंक है वो जम के तैयार हो चुकी है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जादू किया था जो कि मेरी इंक है वो जम जाए जल्दी से, तो फ्रीज हो चुकी है। तो अब देखने वाली बात यह है कि क्या हम इससे लिख पाते हैं। और भाई यहाँ पर मुझे थोड़ा सा डाउट हो रहा है कि जो इंक है वो पिघलने पिघल रही है। देख सकते हो आप कितनी जल्दी जो इंक है वो पिघल रही है। और एक्चुअली रियलिटी में मैं आपको बताऊँ कि जो इंक है वो ज़मीन नहीं थी, मतलब तो इतनी जैसे कि आइस को हम जमाते हैं पानी से उस तरीके से नहीं जमी थी, बट ये जम चुकी थी पर इतनी स्ट्रॉन्गली नहीं जमी थी। तो यहाँ पर देखते हैं कि क्या जमने के बाद इंक वर्क करने वाली है या नहीं करने वाली है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपनी फिंगर्स में इंक को लेता हूँ और भाई यहाँ पर पेपर का यूज़ करने वाले हैं और पेपर के ऊपर रख कर देखने वाले हैं तो क्या इंक काम करने वाली है या नहीं। आप अपना आंसर कमेंट में हमें बताइए। और यहाँ पर जो इंक है वो पूरी तरीके से पिघल चुकी है। तो यहाँ पर मैं इस पेपर का यूज़ करने वाला हूँ और अपनी फिंगर्स में इंक को ले लेता हूँ और जो पेपर के उसके ऊपर मैं रख कर देखता हूँ कि क्या बढ़िया तरीके से ये रिज़ल्ट हमको देखने को मिलता है या नहीं। तो भाई यहाँ पर हमारे पास पेपर भी आ चुका है। तो मैं यहाँ पर फिंगर्स में इंक को लेता हूँ और इसके ऊपर रख के देखता हूँ। सो भाई कुछ इस तरीके का हमें देखने को मिलता है। साथ हमारी जो इंक है वो ख़राब हो चुकी है यार, भाई नुकसान हो गया मेरा तो। तो चलिए यहाँ पर आप देख सकते हो जो इंक है वो ख़राब हो चुकी है, मतलब ख़राब तो नहीं हुई बट कुछ इस तरीके का आपको रिजल्ट देखने को मिलता है। तो अब यहाँ पर एंड में जो हमारा पेट्रोल और इंक का रिएक्शन था, ठीक है, उसको हम यहाँ पर जला के देखते हैं क्या अभी भी इसमें ज्वलनशील है कि नहीं, मतलब ये जलता है या नहीं, और काफ़ी बढ़िया तरीके से ये जल रहा है। तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और हाँ, इसका पार्ट वन भी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर आप जाइएगा और इसका पार्ट वन भी देख लीजिएगा। और भाई प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।